ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार सावन का महीना सभी महीनों में सबसे शुभ माना जाता है, क्योंकि इस महीने भगवान शिव अपने भक्तों की हर मनोकामना को पूरी करते हैं। शिव भक्तों को पूरे साल सावन माह का बेसब्री से इंतजार रहता है। माना जाता है श्रावण मास के हर सोमवार पर शिवलिंग का रुद्राभिषेक करने से, शिवलिंग का जल अभिषेक करने से तमाम कष्ट दूर होते हैं और जीवन खुशियों से भर जाता है। इस साल सावन माह उनसठ दिन का रहेगा। पंचांग के अनुसार 19 साल के बाद सावन माह पर खास संयोग बन रहा है, जिसमें पूरे महीने शिव और माता पार्वती दोनों की असीम कृपा बनी रहेगी। तो चलिए जानते हैं साल 2023 में सावन माह कब से शुरू हो रहा है, कितने सोमवार रहेंगे, कितने मंगला गौरी व्रत रहेंगे, क्या शुभ संयोग रहेगा और सावन माह में किस पेड़ को लगाने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। दोस्तों, साल 2023 में सावन माह 4 जुलाई से शुरू होगा और इसका समापन 31 अगस्त 2023 को होगा। इस बार सावन की शुरुआत पहले मंगला गौरी व्रत से हो रही है। 19 साल बाद ऐसा संयोग बन रहा है। श्रावण मास अधिक मास होने के कारण 8 सावन सोमवार व्रत रहेंगे और 9 मंगला गौरी व्रत रहेंगे। ऐसे में महादेव और माता पार्वती की असीम कृपा पाने के लिए भक्तों को 2 महीने का अवसर प्राप्त रहेगा। सावन का पहला सोमवार का व्रत रहेगा 10 जुलाई का और मंगला गौरी व्रत जो रहेगा वो रहेगा 4 जुलाई का। चलिए अब जानते हैं कि सावन के महीने में घर में कौन सा एक पौधा लगाने से आपकी पूरी जिंदगी बदल सकती है, आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि सावन महीने में बेलपत्र का उपयोग बहुत ही शुभ माना जाता है। भगवान शिव को बेलपत्र सबसे अधिक प्रिय है। बेलपत्र को धर्म, ज्योतिष शास्त्र, वास्तुशास्त्र में बहुत ही शुभ माना जाता है। बेलपत्र के पेड़ पौधे का घर में होना शुभ होता है। कहते हैं सावन के महीने में यदि भगवान शिव की पूजा बेलपत्र से ना की जाए तो उनकी पूजा अधूरी होती है। भगवान शिव को समर्पित सावन महीने को हिंदू धर्म में सबसे पवित्र माना जाता है। भगवान शिव को हम बेल, धतूरा, पंचामृत आदि चीजें समर्पित करते हैं। बेल का फल, बेल का पत्ता भगवान शिव को सबसे अधिक प्रिय है। कह सकते हैं बेलपत्र के बिना भगवान शिव की पूजा अधूरी होती है। वास्तुशास्त्र में बेल के पेड़ को और पौधे को इतना शुभ बताया गया है कि इस पौधे का घर में होने से घर के सारे वास्तु दोष खत्म होते हैं। shiv puran के अनुसार कहते हैं जिस जगह पर घर में बेल का पौधा लगा होता है वो जगह जो होती है काशी तीर्थ के समान पवित्र और पूजनीय मानी जाती है। बेल का पौधा घर में सुख समृद्धि लाता है, घर के वास्तु दोष को दूर करता है। भगवान शिव का सबसे अधिक प्रिय पौधा घर में लगाने से गरीबी दूर होती है, आपके घर में धन के भंडार भरते हैं। कहते हैं जिस घर में बेलपत्र का पौधा लगा है उस घर में हमेशा भगवान शिव की कृपा बनी रहती है और ऐसे घर में कभी संकट नहीं आता, घर में हमेशा खुशहाली रहती है। लेकिन हमारे सनातन धर्म में कई ऐसे पेड़ पौधे हैं जिन्हें पवित्र और पूजनीय माना जाता है, इसके बावजूद भी इन्हें घर में लगाने से मना किया जाता है। ऐसे में कई लोगों के मन में ये सवाल आता है कि हमें घर में बेल का पेड़ लगाना चाहिए या नहीं, यदि इसे घर में लगाएं तो हमें इसे किस दिशा में लगाना चाहिए। दोस्तों, बेल का उपयोग हम कई औषधि बनाने में तो करते ही हैं, साथ ही भगवान शिव की पूजा में बेलपत्र का यूज करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। बेल का पेड़ सही दिशा में यदि लगाया जाए तो परिवार में कभी भी किसी भी प्रकार की समस्या नहीं आती, इस घर के सदस्यों में प्रेम बना रहता है और इंसान को कभी भी जिंदगी में भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। कहते हैं बेल के पेड़ में माता पार्वती, माँ लक्ष्मी का वास होता है। बेल का पेड़ यदि घर में लगाना है तो इसको हमेशा उत्तर पश्चिम या उत्तर पूर्व दिशा में लगाना चाहिए।
ऐसा करने से इंसान को कई तरीके के लाभ मिलते हैं। बेल का पेड़ घर में लगाने से व्यक्ति को कई तीर्थों का फल प्राप्त होता है। बेल का पेड़ घर में अलग अलग दिशाओं में लगाने से अलग अलग फल की प्राप्ति होती है। यदि आप इसे उत्तर पश्चिम दिशा में लगाते हैं तो बेल का पेड़ उत्तर पश्चिम दिशा में लगाने से घर के सदस्यों को मान सम्मान में वृद्धि होती है। यश चारों दिशाओं में फैलता है और किसी भी कार्य में जब वो हाथ डालते हैं तो वो उनका कार्य काफी प्रगति से आगे बढ़ता है। इस दिशा में बेल का पौधा लगाने से घर के सदस्यों की आयु में भी वृद्धि होती है। उत्तर पूर्व में यदि बेल का पेड़ लगाया जाए तो ये बहुत ही श्रेष्ठ फल की प्राप्ति होती है। इस दिशा में पेड़ लगाने से घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है, बच्चों का विकास भी सबसे अच्छा होता है। उत्तर पूर्व कोने में यदि बेल का पेड़ लगाया जाए तो घर का जो मुखिया होता है उसके निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि होती है और उसके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय सटीक और सही परिणाम देता है। घर के आंगन में यदि आप बेल का पेड़ लगाते हैं तो इसे लगाने से धन और खुशियां आती है और परिवार के सदस्य जीवन में उन्नति करते हैं। शास्त्र कहता है जो व्यक्ति सुबह और शाम बेल के पेड़ के दर्शन करता है उसके द्वारा अनजाने में किए गए पाप नष्ट होते हैं। बेल का पौधा यदि व्यक्ति अपने जीवन में लगाता है तो उसके वंश में वृद्धि होती है, उसके वंश का कभी नाश नहीं होता। लेकिन जो इंसान बेल के पेड़ को काटता है या उसका अनादर करता है उसके वंश का नाश होता है। यदि आपको कहीं पर भी बेल का पेड़ दिख जाए तो उसकी जड़ में पानी डालना जरूर चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं, साथ ही हमारे पितरों को भी तृप्ति मिलती है। तो दोस्तों, अपनी ज़िंदगी में एक बेल का पेड़ अवश्य ज़रूर लगाएं। यदि आप डेली महादेव मंदिर जाकर शिव पर बेलपत्र नहीं चढ़ा सकते तो जो व्यक्ति भी उस बेलपत्र पेड़ से पत्ते तोड़कर भगवान शिव पर चढ़ाएगा तो उसकी जो कृपा होगी वो आपको भी मिलेगा, उसका फल आपको भी प्राप्त होगा। वैसे तो बेलपत्र के पौधे को आप कभी भी किसी भी दिन लगा सकते हैं, लेकिन सावन महीना जो सबसे अच्छा माना जाता है भगवान शिव की पूजा के लिए, तो यदि आप सावन के महीने में इस पौधे को घर में लगाते हैं तो आपका घर में धन धान का भंडार रहेगा, भगवान शिव की असीम कृपा आप पर बनी रहेगी। घर में बेल का पौधा लगाने से व्यक्ति के बुरे कर्मों का असर कम होता है, उसे पुण्य मिलता है, उसका जीवन खुशी से भर जाता है। बेल के पौधे में कई देवी देवताओं का वास माना जाता है। बेल के पेड़ में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और घर के लोगों को तेजस्वी जो कि ऊर्जावान बनाता है। तो कहते हैं जिस घर में बेल का पौधा हो उस घर पर टोने टोटके या बुरी नज़र, बुरी आत्माओं का भी असर नहीं होता। साथ ही यदि किसी जातक की कुंडली में चंद्र दोष है तो वो चंद्र दोष भी खत्म होता है। भगवान शिव को जब भी बेलपत्र चढ़ाएं तो हमेशा ध्यान रखें, तीन पत्ती का एक बेलपत्र माना जाता है जो आपको भगवान शिव को चढ़ाना होता है। यदि आपके पास में बेलपत्र नहीं है और मंदिर में शिव पर आप बेलपत्र चढ़ा हुआ है तो उसे धो करके आप भगवान शिव पर चढ़ा सकते हैं। इस तरीके से भी आप भगवान शिव की बेलपत्र से पूजा कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों इस सावन माह आप भी बेलपत्र का पौधा लाकर अपने घर में लगाकर अपने जीवन में चली आ रही परेशानियों को दूर करेंगे। वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो से आप लाभ जरूर उठाएंगे। वीडियो अगर पसंद आई तो फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही जानकारी और आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।